धेट सारे comment धेट सारी email मुझे मिलती है हर दिन किस तरह से Google Camera की उज़ कर पाओगे अपने device के अंदर without root without camera 2 API इस वीडियो के अंदर बात करने वाल है किस तरह से आप Google Camera की उज़ करोगे without root without enable camera 2 API दोस्तो मैं धेट सारी वीडियो बना चुका हूँ Google Camera Gcam के बारे में अगर आप देखना चाहते हो तो जरू से मेरे चैलेंड के वीडियो सेक्षन के उपर जाके देख सकते हो make sure आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंडी बला आइकन को दबा रहे हो इस तरह की Gcam के रिडियो को देखने के लिए और अगर आपको एफ वीडियो पसंद आया जरू से इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत बुनला तो दोस्तो आपको बाद हो जो पिक्सल 3 का जो Gcam है जो Google कामेरा है उसको अगर आप रानिंग करना चाते हो जैसे कि मेरे जो Redmi Note 4 है उसके अंदर में पिक्सल 3 का Gcam के उस कर रहा हूँ या पर आपको नाइट मोन मिलता है फोटो एस पायर है वीडियो आप कर सकते हो 60fps तक य पर यहाँ पर में जो लिंक आपकी शेयर करने बाले हो दोस्तो उस लिंक से अगर आप रानौट करते हो उस API को तो दोस्तो आपको कोई भी रूट एकसेस कोई भी Camera 2 API को एनेबल करने की ज़रावत नहीं है मेरे डिवाइस को पर धेर सरी Camera 2 API और Gcam इस्टल है जैसे कि आप 101% काम करेगा और दोस्तो आपको बाद हो इसके लिए कोई भी रूट एकसेस के जरूट नहीं है Android KitKat से शुड़ू करके Android 9.0 API के अंदर भी काम करेगा सबी डिवाइस को पर काम करेगा नो डूट एकसेस नो डूट एकसेस नो डूट पर पर एनेबल तो सिंपल इस उपन करते हैं पहली दाफ़ा जोसतो अब जब उपन करते हो तो आपको कुछ कुछ पर्मिशन को एलाग कर देना पड़ेगा मुझे अलरड इस Camera आप्लिकेश आपको कुछ जादा इस सेरीज के अंदर नहीं मिलेगा अपको नीचे राउन्लोड लिंग दे रहा हूँ ख्रोम से उपन करने के बात 5 सेगें रुक के गेट लिक में टैप करना उसके बाद इस Camera आप्लिकेशन को बहती आसादनी से इस्ट्रोल कर पाऊगे राउन्लोड कर यहाँ आपको एक फिचर मिलता है जोस्तों लेंस ब्लार जीसपी डिवैस के आ ănतर दोस्तों पोक्ट्टर मोड काम नहीं करता है जी काम नहीं करता है उस EPK को अप यूज कर सकतो है अगर आपके डिवैस के पर कैम्सक्राइम आरा आपको दिशार आपके शेघर नहीं है इस आपको में जल्दी से दिखाता हूँ यासे हम इसका जो स्टोरेज है क्लियार कर लेते पहले सो यह आपको ट्रेटारी दिखा गएगा वह फैली दिखा जाट ऑपन करो के कुछ इस्तर दिखा एका ठीक है तो हम यहाँ से lens blur को पेन करते हैं तो दोस्तो आपो बादू अगर आप lens blur से photo click करते हो तो दोस्तो दो picture को click करते हैं उसके बाद से compound कर देता है So shoot with lens blur to help the subject stand out So यहाँ पर आपको next करना होगा उसके बाद दोस्तो दिखाता है किस तरह से आपको photo को click करना होगा So slowly rise your device, keep subject center So आपको क्या करना होगा दोस्तो नीचे से उपर तक आपको swipe करना होगा जासे कि कुछ इस तरह Okay, like this ठीके यहाँ पर बतर रहा है दोस्तो low light So device move too fast So आपको क्या करना होगा दोस्तो नीचे से उपर दिख आपका जो device है उसे move करना हो उसके बाद आप portrait वाली picture को click कर पाओगे यह दोस्तो पोट्रेट वाली जो picture है दोस्तो यह face cover भी काम करते है उसके साथ कोई भी object हो उसके उपर भी काम करी जो की कफेदा अच्छी बाद है और आपका जो object है दोस्तो आपको 5 feet के अंदर ही होना चाहिए उसके साथ साथ दोस्तो आप मेरे पास अभी के लिए जो lens blur feature है दोस्तो मैंने टेस्ट किया है दोस्तो मेरे device कूप पर जोलो का एक phone है मेरे पास उसके नहीं टेस्ट किया है अच्छी बात है इस camera application का यहापर जो पैरनोर मोट है दोस्तो वह भी यहापर काम कर रहा है इसको भी दिक्कत नहीं है इस camera application के साथ anyway thank you for all this video have a nice day